पस्चिमी विक्षोप सक्रिये होने के कारण पूरे परदेश में हलकी से मध्यम बारिश का सिलसिला जारी है कि नौर जिला के टिंकु नाला नामक स्थान में गलेशिर गिरने से तिबबत सीमा को जोड़ने वाला नेशनल हाइवे बंध हो गया है ताजा बर्फ बारी के बाद गलेशिर गिरने का खत्राल लगातार बढ़ रहा है आपको बता दे कि पक्षिमी विक्षोप सक्रिये होने का सिलसिला जारी है राजधानी लखनव में भी देराथ से रुक रुक कर बारिश हो रही है यही आलम पूर्वी से लेकर पस्च में यूपी तक देखने को मिल रहा है सुबह आठ बजे से लखनव में तीन एमेम बारिश दर्ज की गई है मोसम विभाग के अनुसार जीलों में हुई बारिश की जानकारी जुटा रहा है मोसम विभाग का अनुवान है कि बारिश का ये सिलसिला अगले 48 घंटे तक जारी रहेगा आज बुदवार को पूरे दिन बारिश पूरे परदेश में होती रहेगी कल गुरुवार को इसमें थोड़ी कमी आएगी लेकिन बारिश रुक रुक कर होती ही रहेगी दस जन्वरी को दोबहर बात से मोसम के खुलने की संभावना जताई जा रही है लेकिन राहत की बात ये है कि बारिश के दरमयान तापमान बढ़ता रहेगा गलन वाली समस्या दस्तारिक तक नहीं होगी रात और दिन दोनों के ही तापमान में बड़ोतरी देखने को मिलेगी हाला कि बारिश के दोर के कारण धन जादा महसूस होती है लेकिन वास्तविक्ता ये है कि तापमान कम नहीं होता मोसम विभाग का अनुमान है कि 10 जन्वरी की दोपहर के बाद मोसम के खुलने के साथ ही गलन बढ़ने लगेगी इसी दिन से फोक का असर भी देखने को मिल सकता है अनुमान ये है कि 10 जन्वरी के बाद दिन और रात दोनों के तापमान में गिरावट दर्च की जाएगी यानि ठन और बढ़ेगी हाला कि सकून की बात रहेगी कि 11 जन्वरी से दूप के दर्शन हो सकेंगे बता दे कि 14 जन्वरी को मकर सकरांती होती है ऐसे में इसके बाद सूर्य उत्रायन का हो जाएगा इसके बाद दिन की लंबाई भी ज्यादा होने लगेगी और दीरे दीरे दूप में गर्माहट भी बढ़ती जाएगी 14 जन्वरी से शादी ब्याहा के शुरू होने के साथ ही तमाम परवत्योहार भी शुरू हो जाते हैं मकर सकरांती के सिनान के दिन मोसम कैसा रहेगा इसका पूर उन्मान बात में मोसम विभाग चारी गए जन्मान बात में मोसम के शुरू होने के साथ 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 होने के जे बीडी बैंक्वर्ट्स लाए है एसे ही लेडेस्ट परबरे पाने के लिए बैल इकन को फिक कर हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें हैंने वाद है हैंने याद ने बीड़ और सब्सक्राइब, टॉर्ण अर झाल इकन को लाइब, टॉर्ण चेर बैल इकन को वाद